Good morning everyone, I am Swetank and this is Unacademy's YouTube platform Unacademy U P S C। ठीक है, न्यूज़ में क्या आया? न्यूज़ में आया Indus water treaty meeting twenty twenty one. अब इंडिया और पाकिस्तान के बीच में वापस से बातचीत शुरू हो रही है, लग रहा है ऐसा। पहले कोविड पे इंडियन प्राइम मिनिस्टर ने पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर को कोविड जब उन्हें हो गया तो उनको एक मैसेज भेजा कि हम उम्मीद करते हैं आपकी तबीयत जल्दी ठीक हो जाए। बाद में एक एक मैसेज भी भेजा जिसमें इतनी बार एक्सीलेंसी वर्ड यूज़ किया गया था कि ट्विटर पर उस पर जोक बनने लगा। ठीक है, सो बहुत सारी क्रेडेंशियल्स, बहुत सारी बातें की जा रही हैं। ऐसा लग रहा है ऐसे इंडिया और पाकिस्तान के बीच में बातचीत वापस शुरू होने वाली है। ठीक है, कुछ अच्छा होगा कुछ ख़राब होगा वो टाइम बताएगा। लेकिन उसके साथ साथ इंडस वाटर ट्रीटी, जो कि एक नाइनटीन सिक्सटी की इंडिया और पाकिस्तान में एक ट्रीटी हुई थी टू मैनेज इंडस की जो पूरा वाटर सिस्टम है उसके सारे रिवर्स को मैनेज करने के लिए, उस पर एनुअल मीटिंग होनी होती है, बाय एनुअली मीटिंग होनी होती है। वो मीटिंग्स जो हैं वो बीच में बंद हो गई थी दो हज़ार अठारह के बाद से, because India और पाकिस्तान के बीच के रिलेशन इतने ख़राब हो गए थे। अब वो मीटिंग वापस शुरू हो रही है और हमें देखना है कि क्या क्या होगा। अभी ऑलरेडी एक मीटिंग चल रही है, हमें देखना है कि अब अगले राउंड की मीटिंग में जो अगले महीने होगी वो पाकिस्तान इंडियन टीम जाएगी उस मीटिंग में कि पहले इंडिया के क्या क्या स्टैंड्स हैं। तो ये बहुत ज़रूरी टाइम है कि इस समय हम एक बार शार्पन अप कर लें कि इंडस वाटर ट्रीटी क्या है, उसके मेजर पॉइंट्स क्या हैं और अभी किन किन चीज़ों पे पाकिस्तान को इंडिया से इशू है और इंडिया को पाकिस्तान से इशू है। ठीक है, तो आओ स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। न्यूज़ क्या आई? न्यूज़ आई कि Pakistan to host India for the next round of Indus Water Treaty talks. एक मीटिंग ऑलरेडी दिल्ली में चल रही है अभी। Two projects in Jammu and Kashmir fully compliant with the Indus Water Treaty, India tells Pakistan. अब जो मीटिंग अभी दिल्ली में चल रही है जिसके लिए एक पाकिस्तानी टीम आई हुई है, उसमें इंडिया ने उनको ये बताया कि जो दो प्रोजेक्ट हैं, ठीक है, जो जम्मू एंड कश्मीर में चल रहे हैं, जिसका पाकिस्तान अपोज कर रहा है, पाकिस्तान का ऐसा कहना है कि जो पाकिस्तान के हिस्से का पानी है वो इंडिया यूज़ कर रहा है, वो एक्चुअली पाकिस्तान के हिस्से का पानी नहीं है और इंडिया को उसको यूज़ करने का अधिकार है। अभी हम क्लास में आगे समझेंगे कि ये बात इंडिया कैसे कह सकता है, क्या पॉइंटर्स हैं और पाकिस्तान क्यों क्लेम कर रहा है, क्या डिफिकल्टी है। ठीक है, तो आओ बढ़ते हैं आगे। और आगे बढ़ने से पहले let me remind you again कि अगर अपनी सिविल सर्विस प्रिपरेशन आप कर रहे हैं और सीरियस हैं आप प्रिपरेशन को लेके, मेक श्योर कि Unacademy के प्लेटफॉर्म के थ्रू अपनी प्रिपरेशन करें। ठीक है, अगर कोई डिफिकल्टी कोई क्वेरी हो आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। मीनवाइल आप पहले क्या करेंगे, सबसे पहले आप Unacademy का ऐप डाउनलोड करेंगे, सारी फ्री क्लासेस अटेंड करेंगे। फ्री क्लासेस आपको बेनिफिशियल लगती हैं तो आप आइकॉनिक या प्लस में से जो भी कोर्स, जो भी चीज़ आपको ज़्यादा ठीक लगेगी वो वाला कोर्स आप ज्वाइन कर सकते हैं एक, दो या तीन साल के लिए। प्राइसेस आपके सामने हैं। S P Y T code use कर लीजिएगा, आपको टेन परसेंट डिस्काउंट इमीडिएटली मिल जाएगा, तो उसके बिना मत करिएगा <laughs> वरना आप मिस कर देंगे, ठीक है, डिस्काउंट। आगे देखिए, प्लस आइकॉनिक में अगर डिफरेंस नहीं पता है, याद रखिए आइकॉनिक में वो सारी फैसिलिटीज़ तो मिलेंगी ही जो प्लस में है, प्लस एडिशनल आपको एक मेंटोर मिलेगा जो स्टडी प्लानिंग गाइड करना, कोई भी डिफिकल्टी आपको प्रिपरेशन में आएगी उसमें आपकी हेल्प करेंगे। ठीक है, इसके साथ साथ Unacademy साथ ही साथ फ्री टेस्ट सीरीज इतनी सारी रन करती रहती है, तो मेक श्योर करें कि ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट देते रहें जिससे आपका बेनिफिट हो लॉन्ग टर्म में। और अब आ जाते हैं, हम बात करते हैं जहाँ पे हम थे कश्मीर पे, इंडस वाटर ट्रीटी पे क्या बात हो रही है। आगे बढ़ने से पहले let me explain you a bit about कि इंडस वाटर ट्रीटी है क्या। अब देखिए, जो इंडिया एक्चुअली तीन वाटर के सिस्टम है, ठीक है, तीन पानी के रिवर के सिस्टम है जिस पे इंडिया बेस्ड है। एक ब्रह्मपुत्रा वाटर सिस्टम है जो सांगपो और ब्रह्मपुत्रा से बना है, वो इंडिया, चाइना और बांग्लादेश उस पर डिपेंडेंट है। एक गंगेटिक वाटर सिस्टम है जिसमें इंडिया के ऑलमोस्ट चार सौ मिलियन लोग, यानी इंडिया की पॉपुलेशन के चालीस करोड़ लोग सीधे सीधे गंगेटिक वाटर सिस्टम पे बेस्ड हैं, डिपेंडेंट हैं, जो कि पूरा उत्तर प्रदेश, पूरा बिहार, दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सारे लोग, ठीक है। तीसरा जो सबसे बड़ा वाटर सिस्टम है जिसमें इंडिया में कम लोग डिपेंडेंट हैं आज की डेट में, लेकिन एक ज़माने में जब पूरे इंडिया में ही पाकिस्तान भी था तो बहुत बड़ा वो भी सिस्टम था जो इन्फ्लुएंस करता था चीज़ों को, वो है इंडस वाटर सिस्टम, ठीक है। नाइनटीन सेंचुरी में पंजाब में, पूरे के पूरे पंजाब में जो इरिगेशन का सिस्टम ब्रिटिश गवर्नमेंट ने डेवलप कराया वो इंडस वाटर सिस्टम के थ्रू ही कराया। अब जब इंडिया और पाकिस्तान का डिवीजन हुआ, इंडिया और पाकिस्तान को रेड क्लिफ लाइन से बांट दिया गया, तो ये जो फ्लो ऑफ वाटर है, ये जो कनाल सिस्टम पंजाब में डेवलप किया गया, जिसके कारण से आज के दिन भी चाहे इंडियन साइड का पाकिस्तान पंजाब हो या पाकिस्तानी साइड का पंजाब हो, वो इतना अच्छा ग्रो कर रहा है in the sense of overall crop yield pattern, ठीक है। वो क्यों है? वो पानी की वजह से है, जो इतनी ज़्यादा अमाउंट में पानी अवेलेबल है हर जगह पे, वो क्यों है? वो इंडस वाटर के कारण है। अब जब इंडिया और पाकिस्तान का डिवीजन हुआ, रेडक्लिफ लाइन में पानी के डिवीजन की बात नहीं हुई, ठीक है। और पूरे नाइनटीन फिफ्टीज़ में हमेशा ये डर लगा रहता था कि कब क्या हो जाए। पाकिस्तान का ऐसा कहना था कि उन्हें ये डर लगा रहता है कि इंडिया उनका पानी बंद कर देगा, ठीक है। और इसी को देखते हुए नाइनटीन सिक्सटी में, एग्जैक्टली नाइनटीन सिक्सटी में वर्ल्ड बैंक इन्वॉल्व हुई इस पूरे इशू में, और वर्ल्ड बैंक की देख रेख में इंडिया और पाकिस्तान ने एक एग्रीमेंट साइन किया। और ये एग्रीमेंट आप देख सकते हैं, सबसे राइट में जो बैठे हैं वो वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट थे, बीच में बैठे हैं वो अयूब खान है, और लेफ्ट में जो बैठे हैं वो हैं जवाहरलाल नेहरू, इंडिया के प्राइम मिनिस्टर। बीच में अयूब खान पाकिस्तान के मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर थे, एक तरीके से डिक्टेटर थे, ठीक है, पाकिस्तान के डिक्टेटर थे नाइनटीन फिफ्टी एट से नाइनटीन सिक्सटी नाइन तक, ठीक है। चलिए अब इसको इस तरीके से समझिए कि अच्छा, एक चीज़ मैं आपको और नगेट बता देता हूँ कि आपने एक लीडर का नाम सुना होगा, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, ठीक है, पाकिस्तान के बहुत बड़े लीडर थे। वो लीडर लीडर बने कैसे? वो लीडर इसी इंडस वाटर ट्रीटी की वजह से बने, ठीक है। वो पाकिस्तान के एक्चुअली वाटर मिनिस्टर थे जो इंडिया आए पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हुए, जब उन्नीस सौ साठ में डिस्कशन हो रहा था कि डील्स होनी कैसे है, और इतने अच्छे टर्म्स मिल गए पाकिस्तान को कि उसका फ़ायदा उठा के जुल्फ़िकार अली भुट्टो आगे जाके वो अपनी खुद की पार्टी बनाते हैं और फिर वो एक बहुत बड़े लीडर बनते हैं पाकिस्तान में। तो आप देख सकते हैं कि इंडस वाटर ट्रीटी एक तरीके से पाकिस्तान को काफ़ी फेवर करती है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं थोड़े से टर्म्स क्या है इंडस वाटर ट्रीटी के। तो ये आप जो स्क्रीन पे अब जो दिख रहा है वो है पूरे का पूरा इंडस वाटर सिस्टम, ठीक है। इसमें वो पांच नदियाँ हैं, उनके झेलम, चिनाब, रावी, सतलज, ठीक है, और इंडस, ठीक है। अब देखिए, नियम ये कहता है कि according to the treaty Water of the eastern river. अब ईस्टर्न और वेस्टर्न रिवर कैसे डिसाइड होगी? अगर आप देखें तो सतलज, ब्यास और रावी, मैं आपको स्क्रीन पे बता देता हूं अभी आप एक सेकेंड में, ठीक है। अगर आप ढंग से देखें तो ये रही सतलज, ब्यास और रावी, ये हैं ईस्टर्न रिवर्स, और इंडस, ठीक है, झेलम और चेनाब, ठीक है, ये हैं वेस्टर्न रिवर्स। ओके, अब देखिए, अब रावी जो है वो आ गई ईस्टर्न रिवर, और आपको पता है रावी नदी के ही किनारे पे बसा है लाहौर। तो अब नियम ये बना कि ईस्टर्न वाटर रिवर्स और वेस्टर्न रिवर्स में रिवर्स को पहले तो बांट दिया गया। इंडिया को ये राइट दिया गया कि पहले तो भाई जो ईस्टर्न रिवर्स है उनका पानी हम यूज़ कर सकते हैं और वेस्टर्न रिवर्स जो है वो पाकिस्तान की तरफ चला जाएगा। अब ये अंडर the treaty ये भी कहा गया कि India have been given the right to generate hydro electricity through a run off river water. मतलब हम पानी को रोक के यूज नहीं कर सकते हैं, लेकिन अगर पानी फ्लो कर रहा है रन ऑफ को थोड़ी देर रोक के इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस करके पानी आगे बह जाएगा, तो उतना हम कर सकते थे। अब देखिए दिक्कत क्या हो गई कि ये कहा गया कि हम रन ऑफ यूज कर सकते हैं, पानी यूज नहीं कर सकते, पानी का रन ऑफ यूज कर सकते हैं। लेकिन पिछले सत्तर सालों में कभी इंडिया टेक्निकली इतना एडवांस नहीं हुआ, इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए हमारे पास इतने पैसे नहीं थे कि हम इस कश्मीर के इतने डिफिकल्ट टेरेन में हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी प्लांट बना सकें। तो वो पानी जिस पे हमारा हक भी था वो पानी भी कई बार बहुत हद तक पाकिस्तान के हिस्से में चला जाता था, और ओवर the period Pakistan के लोगों को उस एक्स्ट्रा पानी के फ्लो की आदत पड़ गई। पानी कम करने की बात नहीं हो रही, लेकिन पानी का फ्लो रेट कम हो जाएगा, लेकिन लोगों को आदत पड़ गई। अब क्योंकि ओवर the period India के पास टेक्निकलिटीज़ भी आ गई हैं और सारी चीज़ें एडवांसमेंट हो गई है इंडिया की टेक्नोलॉजी की, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप करने की, और साथ में हम इकोनॉमिकली इतने केपेबल हैं कि हम कश्मीर के किसी भी हिस्से में ये हाइड्रो पावर प्लांट बना सकते हैं। लेकिन इससे जो रन ऑफ की स्पीड है, जिस रेट से पानी बहता है पाकिस्तान में, वो कम हो जाएगा और उससे फिर पाकिस्तान में इम्पैक्ट पड़ने का डर है, ऐसा कह रही है पाकिस्तान की सरकार। अब पाकिस्तान की सरकार ये चाहती नहीं है कि इंडिया ने जो पानी पिछले सत्तर साल से छोड़ रखा है, जो एक्चुअली हमारे हिस्से का पानी था, उसको भी भारत सरकार वापस से क्लेम करे, और यहीं पे आके पूरी बात फंसती है। अब देखिए क्या हुआ, एक सौ सोलह मीटिंग जो थी अभी वो दिल्ली में चल रही है और उसमें वो मीटिंग जो है वो दो हज़ार अठारह के बाद अब सीधे हो रही है। अब आप कहोगे सर मिलना तो छः छः महीने पे था, ये ढाई साल बाद क्यों मिल रहे हैं? तो इसलिए मिल रहे हैं क्योंकि दो हज़ार अठारह के बाद आप देखेंगे कि पहले पुलवामा अटैक हुआ, फिर बालाकोट स्ट्राइक हो गई, और उसके बाद आप देखेंगे आर्टिकल तीन सौ सेवेंटी वाला इशू हो गया पाँच अगस्त उन्नीस सौ उन्नीस दो हज़ार उन्नीस को। अब इस पूरे इशू के बाद there was no opportunity, कोई चांस ही नहीं था कि इंडिया और पाकिस्तान के बीच में किसी तरह की बात हो। ये परमानेंट इंडा इंडस का कमीशन को भेज के एक दूसरे से बात कराना तो नामुमकिन बात थी, और इसीलिए ये मीटिंग अटकी हुई थी। ये मीटिंग हुई जब, तो फिर किस इशू पे बात हुआ? दो डैम्स बना रही है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, और उन डैम्स का नाम आपको पता होना चाहिए कश्मीर में। एक का नाम है पकल दल, ठीक है, पकल दल, ठीक है, कहाँ बन रहा है ये? ये पकल दल और लोअर कलनाई। पकल दल जो है वो बन रहा है रिवर मुरुसुदार पे, जो कि चिनाब की एक टेरिटरी, एक ट्रिब्यूटरी है। और किश्तवाड़ जो है वो बन रहा है जम्मू एंड कश्मीर में, किश्तवाड़ के आसपास के एरिया में। लोअर कलनाई जो है वो वो भी चिनाब पे ही बन रहा है। अब ये दोनों रिवर, ये दोनों प्रोजेक्ट क्या करेंगे, रिवर का जो रन ऑफ रेट है इनिशियल फेजेस में वो थोड़ा कम कर देंगे, बिल्कुल सही बात है। लेकिन उस पानी पे तो इंडिया का ही हक है। इंडिया की गलती हो गई कि भाई हम उस पानी को यूज़ नहीं कर पा रहे थे, लेकिन उसके पीछे भी एक रीज़न है, हमारे पास पैसे ही नहीं थे उस समय होना है, टेक्निकल कैपेबिलिटी थी कि हम उसको डेवलप कर पाएँ। अब ये वो पॉइंट्स हैं जिन दो डैम्स को इंडिया ना बनाए ये चाहता है पाकिस्तान। पाकिस्तान के पास तरीका क्या है? फ्रैंकली इन पाकिस्तान के पास कोई तरीका नहीं है, एक्सेप्ट कि पाकिस्तान चाइना से बोले कि अगर भारत पाकिस्तान के पानी के फ्लो रेट पे कोई असर डालेगा तो चाइना ब्रह्मपुत्रा के थ्रू इंडिया के नॉर्थ ईस्ट में पानी के फ्लो रेट पे असर डाल सकता है। ये एक एक्चुअली जेन्युइन कंसर्न है जिसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया थोड़ी परेशान है। खैर वो जब होगा तब होगा, उसमें बांग्लादेश भी इन्वॉल्व है उस पूरे फैक्टर में, फिर नेपाल और भूटान भी इन्वॉल्व हो जाएंगे, तो वो एक ज़्यादा बड़ा क्राइसिस हो जाएगा, डायरेक्टली उसमें इन्वॉल्व होने की बात नहीं है। लेकिन पहले हम ये समझ लेते हैं, ये जो परमानेंट इंडस वाटर कमीशन है ये नाइनटीन सिक्सटी में बनाई गई थी। क्यों बनाई गई थी? क्योंकि वर्ल्ड बैंक को पता था कि ये दो कंट्रीज हैं जो हमेशा लड़ाई की कगार पे रहती हैं और इसलिए एक ऐसा सिस्टम होना चाहिए जो इन दोनों कंट्रीज के वाटर को रेगुलेट कर सके। और ये आपको मानना पड़ेगा कि ये ऑर्गेनाइजेशन आज तक के one of the best working international organisations में से एक है, because although nineteen sixty five की वॉर हुई, नाइनटीन सेवेंटी वन की वॉर हुई, नाइनटीन नाइंटी नाइन की वॉर हुई, लेकिन कभी भी इस वाटर इस मीटिंग कम होना या फिर इंडस वाटर ट्रीटी का टूटने पे कोई बात नहीं हुई। हालांकि दो हज़ार चौदह के बाद से गवर्नमेंट कई बार ऐसा कह चुकी है कि पानी और खून एक साथ नहीं बह सकते हैं, लेकिन अल्टीमेटली एक्शन कभी नहीं लिया गया है। So these are some of the things you need to know. एक बार हम इस कमीशन के फंक्शंस पर नजर डाल लेते हैं जो आपके लिए बहुत जरूरी होगी। सबसे पहला पॉइंट ये है to study and report to both the government. दोनों साइड की टीम आएंगी, दोनों साइड की गवर्नमेंट को रिपोर्ट करेंगी कि वाटर का लेवल क्या है और क्या डेवलपमेंट हो रही है। पानी के फ्लो का जो डेटा है, ठीक है, वो फ्लडिंग फ्लड डेटा जिसको कहते हैं, वो डेटा दोनों कंट्रीज एक दूसरे से शेयर करेंगी, मेकिंग श्योर कि कहीं ऐसा ना हो कि भारत की ओर से जो जो पानी है वो भारत अपनी ओर मूव करा रहा हो कहीं और, पाकिस्तान को पता ना चले। तो उसके लिए फ्लड डेटा जो है वो भी शेयर किया जाएगा, उसकी व्यवस्था की गई है, ठीक है। टेक्निकल विजिट भी कराई जाएंगी, दोनों तरफ के लोगों को, दोनों तरफ के ऑफिशियल्स दूसरी तरफ जाके चेक करके आएंगे कि क्या सिस्टम है, क्या चीज़ डेवलप की जा रही है। और हर पाँच साल में एक कमेटी बनेगी जिसमें दोनों तरफ के मेंबर्स होंगे, इंजीनियर्स होंगे, और वो पूरे के पूरे इंडस वाटर में, इंडस वाटर सिस्टम में जितने भी हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट हैं इन छः की छः रिवर्स पे, ठीक है, उन पे जाके वो चेक करेंगे कि कहीं कोई ऐसा तो कोई काम नहीं हो रहा है जो कि इन रूल्स का उल्लंघन है, ठीक है। और एक एक सौ पंद्रह मीटिंग जो है वो लास्ट हुई थी ट्वेंटी एटीन में और अब अगली एक सौ सोलह मीटिंग चल रही है, ठीक है। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है जो आपको पता होनी चाहिए और that will be all, that is minimum जो आपको पता होना चाहिए अगले राउंड की इंडस वाटर समिट की मीटिंग से पहले, ठीक है।
तो चलो फिर ख़त्म करते हैं। Let me remind you again before ending the class कि भाई S P Y T code use कर लें, और वो सारे स्टूडेंट जो कंफ्यूज हैं क्योंकि वो प्लस के सब्सक्राइबर हैं लेकिन वो अपनी ये श्योर नहीं है कि कब तक उनका सब्सक्रिप्शन रहेगा, तो वो अपनी सब्सक्रिप्शनशिप को आगे बढ़वा सकते हैं मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी वन से जुलाई ट्वेंटी ट्वेंटी टू तक, ठीक है, S P Y T code use करके। तो ये जल्दी से जाएं अपने प्लेटफॉर्म पे और ये करा लें, ये उनके लिए बहुत बेनिफिशियल होगा। अच्छा, एक चीज़ और, लास्ट क्लास में मैंने आपसे पूछा था कि गांधी पीस प्राइज़ दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार अठारह में दो साल में किसको किसको मिला था, तो याद रखिए गांधी पीस प्राइज़ दो हज़ार उन्नीस में जो यमन के पुराने सुल्तान थे जिनकी डेथ हो गई, सुल्तान कबूस बिन सईद अल सईद, उनको मिला था। और दो हज़ार अठारह में अगर कहें तो एक जापानीज़ ओरिजिन के एक इंसान थे, इनका नाम था यही सस्कावा, ठीक है, उनको ये प्राइज़ मिला था। उन्होंने लेप्रोसी के लिए अगेंस्ट इंडिया में और जापान में काफ़ी ज़्यादा काम किया था। तो ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। This can help you in not always in U P S C, but जो स्टेट पी सी एस और बाकी एग्जाम होते हैं उसमें काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो मेक श्योर करें कि इस पर नज़र रखें। ओके, अगेन चलो, तो कॉम्बैट आपने टेस्ट दे दिया होगा, I hope so. अगले हफ्ते का कॉम्बैट संडे को होगा, मेक श्योर कि उस टेस्ट में भी पार्टिसिपेट करेंगे। That will be all for now. Let's catch up tomorrow morning. Thank you for attending the session. Thank you.